पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। थंबनेल से देख के आपको पता चल गया होगा कि आज की इस वीडियो में हम लोग किस टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे ssc mts की सैलरी के बारे में और ये हमारे पास original salary slip है जिसके थ्रू मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप ssc mts exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अगर आपका सिलेक्शन होता है तो आपको सिलेक्शन होने के बाद फाइनल जो आपको in hand salary मिलेगी, जो सैलरी आपके हाथ में आने वाली है वो कितनी होगी। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है और ये मोटिवेशन का भी काम करेगा, क्योंकि अगर आपको मतलब अगर आप नौकरी पा लेते हैं, जॉब मिल जाती है आपको, तो ये जो अमाउंट आपको मिलने वाला है ये आपके जो सपने हैं उनको पूरा करने के लिए कहीं ना कहीं एक सफिशियंट अमाउंट है। तो आइए बात करते हैं कंप्लीट इसके बारे में। हम लोग जानते हैं कि कितना डिडक्शन होता है, कितना बेसिक पे मिलता है आपको और टोटल आपको in hand salary जो आपको हाथ में मिलती है वो कितनी मिलती है। तो सबसे पहले अगर हम बेसिक पे की बात करें तो इसका जो बेसिक पे है वो आपको कितना मिलता है, बाईस हज़ार सौ रुपये जो है आपका बेसिक पे है। लेकिन बेसिक पे जो है वो आपकी original salary नहीं है, ये आपका जो बेसिक अमाउंट है वो है। यहाँ पे आपको ऐसा नहीं है कि बाईस हज़ार सौ ही रुपये आपको मिलते हैं, तो ये आपका बेसिक पे है। तो बाईस हज़ार सौ रुपये इसका बेसिक पे है। उसके बाद डीएनएस अलाउंस आपको मिलता है सैंतीस सौ सत्तावन रुपये, यानी कि साढ़े सैंतीस सौ आपको डीएनएस अलाउंस मिलता है। ये आपका लगभग एक्स वाई जेड हर सिटी में आपका सेम रहता है। बाकी जो आपका हाउस रेंट अलाउंस है वो एक्स वाई और जेड सिटी के हिसाब से वो वेरी करता है। तो यहाँ पे सैंतीस सौ सत्तावन रुपये आपको डीएनएस अलाउंस मिलते हैं। उसके बाद डीए ऑन टीपीए आपको कितना मिलता है, एक सौ तिरपन रुपये मिलता है। हाउस रेंट अलाउंस आपको अठारह सौ रुपये मिलता है। अब ये एक्स वाई और जेड सिटी के हिसाब से वेरी करता है, वो मैंने बताया ना। और ये जो अठारह सौ रुपये है ये मेरे हिसाब से ये एक्स सिटी का है, क्लियर। तो अठारह सौ रुपये हाउस रेंट अलाउंस आपको मिलता है। अब वो एक्स वाई और जेड जिस सिटी में आप रहते हैं उसके हिसाब से वो वेरी करेगा, तो उस हिसाब से आपका जो in hand salary है उसमें थोड़ा सा आपको अप एंड डाउन देखने को मिल सकता है। उसके बाद अगर हम बात करें ट्रांसपोर्ट अलाउंस की, तो ट्रांसपोर्ट जो अलाउंस आपको मिलता है वो मिलता है नौ सौ रुपये। जो ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है वो नौ सौ रुपये मिलता है। उसके बाद साइकिल जो अलाउंस मिलता है वो एक सौ अस्सी रुपये मिलता है। तो टोटल अगर हम इसका सम देखें तो कितना बना, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये। लेकिन ये आपको सैलरी जो है वो in hand नहीं मिलती है, इसमें कुछ आपके डिडक्शन भी होते हैं। तो क्या-क्या डिडक्शन होते हैं इसमें, आपका एनपीएस कंट्रीब्यूशन जो कि आपका पच्चीस सौ छियासी यानी कि लगभग आपका छब्बीस सौ रुपये ये आपका माइनस हो जाता है। उसके बाद पीएलआई जो प्रीमियम है वो आपका दस सौ अट्ठाईस रुपये कटता है।
तो मतलब साढ़े दस सौ रुपये ये लगभग मतलब कट जाता है आपका। उसके बाद आपका जो सेविंग फंड है उसमें आपका तीस रुपये कैंसिल हो जाता है। तो टोटल जो ये चार्जेस जो डिडक्ट होते हैं आपके वो हैं छत्तीस सौ चवालीस रुपये। इसके अलावा चार पाँच सौ रुपये और आपका डिडक्ट होता है, यानी कि टोटल हम मान लेते हैं कि चार हज़ार रुपये आपको ये कटवाने पड़ते हैं जो आप अपना एन पी एस कंट्रीब्यूशन करते हैं, पी एल I देते हैं और उसके बाद सेविंग फंड में जो जमा करते हैं। तो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ नब्बे में से अगर हम चार हज़ार माइनस कर दें तो चौबीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये बनता है, यानी कि लगभग हम मान सकते हैं कि आपको पच्चीस हज़ार रुपये जो सैलरी है वो इन हैंड आपके अकाउंट में आती है। इन हैंड जो सैलरी है वो पच्चीस हज़ार रुपये आपके अकाउंट में आती है। तो ये काफ़ी डिसेंट अमाउंट है। अगर आप इस समय प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप बेरोज़गार हैं, तो पच्चीस हज़ार रुपये बहुत बड़ा अमाउंट होता है एक बेरोज़गार आदमी के लिए। अगर आप जॉब पा लेते हैं, एम टी एस की जॉब को पाना बहुत ही आसान है। कैसे आप इस जॉब को पा सकते हैं, कैसे आप कट ऑफ को क्लियर कर सकते हैं और कैसे फर्स्ट अटेम्प्ट में इस जॉब को निकाल सकते हैं, उसके बारे में अगले वीडियो में डिस्कशन करूंगा, कंप्लीट आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं। उसके बाद जो अगला हमारा वीडियो आएगा उसमें बताऊंगा कि आपका यहाँ पे एग्ज़ाम देने से लेकर के ज्वाइनिंग तक का प्रोसेस क्या होता है। तो कंप्लीट आपको इस चैनल पे एम टी एस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो आपको सैलरी के बारे में आइडिया लग गया होगा कि आपको इन हैंड जो सैलरी मिलने वाली है वो कितनी मिलेगी। तो एक अच्छा अमाउंट है, एक बेरोज़गार अगर आप हैं इस समय, तो अगर आप मेहनत कर लेते हैं और जॉब मिल जाती है आपको, फिर क्या है कि आप आगे अपनी तैयारी करते रहिए। इसके बाद आपके जो यहाँ पे भी इंटरनल आपके एग्ज़ाम होते हैं, इनमें भी आप आगे अपना प्रमोशन ले सकते हैं। उसके अलावा किसी और एग्ज़ाम की प्रिपरेशन, अगर आप सीजीएल की प्रिपरेशन करें तो उसमें भी ये काफ़ी हेल्प करता है, क्योंकि आपके पास एक आपका मतलब एक बैकअप हो जाता है। एक जॉब अगर आपको मिल जाती है तो बैकअप हो जाता है, फिर आगे आप अपना टारगेट जो है वो बड़ा टारगेट कर सकते हैं। तो उम्मीद है कि ये जो वीडियो है वो आपको बेहतर तरीके से समझ में आया होगा, काफ़ी मोटिवेशन आपको मिला होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इसे अपने तक सीमित ना रखें, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के बीच में शेयर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।